हेलो एवरीवन, सत श्री अकाल। How are you all? This is Rupinder and आज का जो टॉपिक है that's going to be very important. आप अपने मन को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं या आप जो मन में थॉट्स आते हैं उनको कंट्रोल कर सकते हैं। मन को या थॉट्स को कंट्रोल करने का ये मतलब नहीं है आप मन में कोई विचार ही ना आने दें या उन्हें आप सप्रेस कर दें, इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है। मैं आज आपको पूरा एक्सप्लेन करूँगी इसको आप कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो do like and subscribe life skill with Rupinder. And आप अभी देखें कि जब हमारे मन में थॉट्स आते हैं ना, हमें पहले तो उन्हें एनालाइज करना है, हमें माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस करनी है। उससे क्या होगा, आपके मन में जो भी थॉट आ रहे हैं बिना किसी भी जजमेंट के आप उनको देखेंगे। जब आप आपके मन में जो विचार आए आपने उन्हें देखा, आप उन्हें समझे कि ये क्यों आ रहे, कोई ट्रिगर था क्या वो थॉट मन में आने का, या मैंने कुछ ऐसा काम किया, किसी ने कुछ ऐसा किया कि मेरे मन में ये नेगेटिव थॉट आने लगे। तो आपने पहले तो ट्रिगर पकड़ लिया, आपको क्या चीज़ ट्रिगर कर रही है जिससे आपके मन में नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं। सेकेंड वन is, आप अपने जितने भी मन में थॉट्स आ रहे हैं उन्हें लिखना चालू कीजिए। जो भी आपके मन में थॉट आते हैं ना, ट्राई टू राइट डाउन उनको। आप दिन में कोई भी समय निकालिए, दस से पंद्रह मिनट उन्हें लिखिए। जब आप लिख लेंगे ना तो आप क्या करेंगे, आपका थोड़ा सा तो कंट्रोल आ गया आपके थॉट्स पे कि मेरे मन में ये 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 विचार आए। अब आप इनको पॉजिटिव कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, ये अब आपकी स्मार्टनेस पे डिपेंड करता है। आपको थॉट्स पता चल गए, आपको ट्रिगर पता चला गया। थर्ड वन is, अब आपको करना है मेडिटेशन। मेडिटेशन क्या करता है ना, आपके मन में जिन थॉट्स की ज़रूरत नहीं है या आप बोलें जो थॉट्स यूजलेस है, नेगेटिव है, उनको आने को बिल्कुल कंट्रोल कर देगा। आपका माइंड जो है ना शांत रहने लगेगा, काम रहेगा, एक्सेसिव थॉट्स आपके मन में नहीं आएंगे। आप अनदर एक्टिविटी जो कर सकते हैं, आपको कोई भी फिजिकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व होना है, आपको जो भी पसंद है, आप जॉगिंग कर सकते हैं, रनिंग कर सकते हैं, डांसिंग कर सकते हैं, what ever you like, कोई म्यूज़िक सुन सकते हैं, जिस चीज़ से आपको अच्छा लगता हो, जो आपके मन को शांत करता हो। कभी क्या होता है कि जब हम कोई फिज़िकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व होते हैं ना, तो हमारी बॉडी एक ना हार्मोन रिलीज़ करती है, एंड्रोफिन। एंड्रोफिन का ना हमारी बॉडी में बहुत अच्छा रोल होता है, वो स्ट्रेस को बहुत अच्छे से मैनेज कर सकता है। तो जब भी आप कोई फिज़िकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो जाएंगे ना, आपका बॉडी रिलैक्स रहने लगेगा, आप अपने थॉट्स को कंट्रोल कर पाएंगे। Another very important point is, आपको आपके थॉट्स को ना विजुअलाइज करना है और उनको अफर्मेशन से बदलना है। आप विजुअलाइज कैसे कर सकते हैं? जैसे आपके मन में थॉट आए, हमने आपको बोला उन्हें आप लिखेंगे। जब आप अपने थॉट्स को लिख लेंगे ना, तब आपको पता चल गया कि मेरे को ये ये चीज़ बॉदर कर रही हैं, ये चीज़ें बार बार ये कोई ट्रिगर होता है, आप उसके बारे में सोचने लगते हैं। तो अब जब आपने उस चीज़ को बिल्कुल समझ लिया, अब आप उसको पॉजिटिव तरीके से कन्वर्ट कीजिए। अपने हर दिन की लाइफ में आपको हर दिन दस मिनट का टाइम निकालना है, चाहे सुबह उठते ही, चाहे शाम को सोने से पहले, रात को सोने से पहले आपको अफर्मेशन बोलनी है कि I am capable, I can do this, I can achieve, I have achieved. जो आपने पा लिया हो, आप ये बोलेंगे कि मैंने ये कर लिया है। एक बार आंखें बंद करके ये सोचिए कि जो आपका ड्रीम है या आपका गोल है, आप वो अचीव कर चुके हैं। जब आप एक बार ये सोचना चालू कर देंगे ना कि मैंने अपने गोल अचीव कर लिया है, मैं उसे कर सकता हूँ, तो आपको देखिए आपके मन में इतने पॉजिटिव थॉट आने लगेंगे। आपका जितना नेगेटिविटी था वो टोटली कन्वर्ट हो गया पॉजिटिविटी में। हर दिन अफर्मेशन आपको करना है कि I can do it. Negative thoughts को लिखना बस चालू कर दीजिए, उनसे आप उन्हें कन्वर्ट कर सकते हैं पॉजिटिविटी में। इतना भर करने से आप देखेंगे कि आपकी लाइफ में फोकस बढ़ जाएगा, आपका कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा, आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी बढ़ जाएगी। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है हम सब के लिए समझना कि लाइफ में नेगेटिव थॉट्स को कैसे कन्वर्ट करना है पॉजिटिव में, और हम मन को बहुत इजीली कन्वर्ट कर पाएंगे टू बी अ पॉजिटिव। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम जितने लोग हमसे जुड़ें, हम उन्हें भी अपने साथ पॉजिटिव कर पाएँ। I hope you all understand. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो do like and subscribe my channel and share with your friends. Thank you for watching.